Good morning. Good morning and welcome to your 5 a.m. Cash Flow Mastery. And my dear friend, the topic for today is what is right salary percentage of sales in company? क्या मतलब हुआ कि सैलरी की जो कॉस्ट है वो आपकी सेल का कितना परसेंटेज होनी चाहिए? अरे वो सैलरी दस परसेंट होनी चाहिए या बीस परसेंट होनी चाहिए या पंद्रह परसेंट के आठ परसेंट के नौ परसेंट, कितनी परसेंटेज ऑफ द सेल आप खर्चा कर रहे हैं अपनी कंपनी के अंदर? ये सवाल ना बार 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 आता है। ये इसलिए आता है क्योंकि बिजनेस ओनर से आमतौर पे मैंने बात की है और ये समझा है, वो कहते हैं कि देखो जगमोहन, क्या है कि जब हमने ना एक सेल की, किसी प्रोडक्ट की, सर्विस की, कॉन्ट्रैक्ट किया, प्रोजेक्ट किया, तो प्रॉफिट तो आ गया, लेकिन क्या है कि हमारे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर जो एक एक्सपेंस होता है, एक बहुत बड़ा एक्सपेंस है सैलरी का। तो जैसे हम सैलरी पे करते हैं तो प्रॉफिट खत्म हो गया। अब कहीं मैं सैलरी बहुत ज्यादा तो नहीं पे कर रहा? ये सवाल बार बार आता है। क्यों? क्योंकि प्रॉफिट ही खत्म हो गया। अच्छा, इसमें बड़े दिलचस्प किस्से हैं। किस्सा नंबर वन, जैसे मैं आपसे बात करता हूं जो सर्विस कैटेगरी के लोग हैं, चाहे वो, वो चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, चाहे वो आर्किटेक्ट हैं, इंटीरियर डेकोरेटर हैं, वो किसी भी तरह के सर्विस प्रोवाइडर हैं, तो उन्होंने कहा कि हमें काम मिल गया। अब काम अगर हमने एक महीने में कंप्लीट किया तो उस काम को कंप्लीट करने के पीछे लगी एक महीने की सैलरी। अच्छा, वो काम डिले होता चला जा रहा है और वो दो महीने लग गए, तो उस काम के पीछे लगी दो महीने की सैलरी। अच्छा, वही काम तीन महीने, चार महीने, पांच महीने एक्सटेंड हो गया और उसके पीछे लग गई पांच महीनों की सैलरी। देखो, सैलरी तो हर महीने जानी है ना। फॉर एग्जाम्पल, एक चार्टेड अकाउंटेंट के ऑफिस के अंदर उसको पता है कि उसको one hundred income tax return file करनी है। अब इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने की लास्ट डेट क्या होती है जी? थर्टीएथ सितंबर audit वाले और थर्टी फर्स्ट जुलाई। चलो जुलाई मान लो, तो अप्रैल, मई, जून, जुलाई, तो रिटर्न्स तो वही फाइल होनी है हंड्रेड ही। अगर वो अप्रैल के महीने में सारी रिटर्न्स फाइल कर दी तो चलो जी रिटर्न्स भी फाइल होगी, बिलिंग भी होगी, पैसे भी आ गए और एक महीने की सैलरी लगी और हमारा काम खत्म, रेवेन्यू आ गया। अच्छा, रेवेन्यू तो उतना ही आना है जुलाई तक, चार महीनों के अंदर, और सैलरियां लग गई चार इसके ऊपर। अच्छा, कई बार तो डेट एक्सटेंड हो गई। <laughs> चार्टेड अकाउंटेंट फर्म वाले क्यों परेशान होते हैं? कहते हैं डेट एक्सटेंड हो गई है। अब जुलाई की डेट बढ़ के अगस्त हो गई है। अब वही वाली इनकम टैक्स रिटर्न जो थर्टी फर्स्ट जुलाई तक फाइल होनी थी, अब वो अगस्त के महीने में फाइल होगी, तो अगस्त के महीने में जो सैलरी दी जाएगी, कोई एडिशनल रेवेन्यू थोड़ी जनरेट हो रहा है। अब मेरा पॉइंट समझ रहे हो?
मेरा पॉइंट ये है कि सैलरी हर महीने हर महीने हर महीने देते चले जा रहे हैं, तो कोई ना कोई ऐसा क्राइटेरिया तो होगा कि चलो ठीक है कि ओवरऑल बताओ एक साल के अंदर, टोटल वन ईयर के अंदर जो हमने रेवेन्यू यानी कि सेल जनरेट किया और पूरे साल में जो सैलरी पे कर देते हैं कंपनी के खर्चे में, वो कितने परसेंटेज होनी चाहिए। मान लीजिए किसी का नेट प्रॉफिट मार्जिन ही दस परसेंट का है, नेट प्रॉफिट मार्जिन दस परसेंट का है। अब क्या है, month by month by month by month by month by month by salary आप पे करते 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 ऐसा हो गया कि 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 दाढ़ी से मूछें लंबी हो गई, यानी कि सैलरियां इतनी पे कर दी पूरे साल के अंदर, तो पता लगा कि जितना रेवेन्यू आया वो तो सैलरी पे करने में निकल गया, बाकी नेट प्रॉफिट दस परसेंट तो क्या माइनस बारह परसेंट हो गया। माइनस बारह परसेंट क्यों हो गया? क्योंकि सैलरी की परसेंटेज इतनी बढ़ गई कि वो प्रॉफिट भी दस परसेंट खा गई और, और, और बुक्स में लॉस लेकर आ गई। तो इसलिए ना, इसलिए ना सैलरी एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है और हमें देखना होता है कि पूरे साल में मैं जितना रेवेन्यू प्रोजेक्ट कर रहा हूं उस रेवेन्यू में टोटल कुल मिला के मैं ओवर टाइम मिला सब मिला मिला मिलू के सारी की सारी सैलरी की परसेंटेज कितनी होनी चाहिए। आप कह रहे हैं जगमोहन समझ आ गई, क्वेश्चन पूरी तरह से समझ आ गया, अब आंसर दे दो। लो जी आंसर ले लो। आंसर लेने के लिए ना अब हमें बड़ा ही डीप डाइव स्टडी करना होगा। इस डीप डाइव स्टडी के अंदर आप क्या करेंगे, सबसे पहले हम जरा जाकर देखते हैं कि जिस कंपनी की हम बात कर रहे हैं, जिस कंपनी की हम बात कर रहे हैं उसके अंदर पहले हम चलते हैं इंडस्ट्री के अंदर। चलिए इंडस्ट्री के अंदर, तो इंडस्ट्री की स्टडी करने के लिए हमें क्या करना होगा, एक बार हम चलते हैं स्क्रीनर डॉट इन पे चलते हैं और किसी एक कंपनी को ले लेते हैं। मान लीजिए उस कंपनी का नाम है टाटा मोटर्स लिमिटेड। तो मैं कहाँ पे गया, स्क्रीनर डॉट इन पे गया और ये वेबसाइट खुल गई और वहां पर मैंने सर्च कंपनी किया, कौन सी कंपनी, टाटा मोटर लिमिटेड। अब मैं इतनी स्लो क्यों बता रहा हूं, ताकि एक बार दिमाग में क्लियर हो जाए कि आप जिस भी बिजनेस के अंदर हैं, आप जिस भी लाइन ऑफ बिजनेस के अंदर हैं, उस लाइन ऑफ बिजनेस में कोई तो लिस्टेड कंपनी होगी। आप ऑटोमोबाइल में हैं कि आप कहाँ हैं, आप ऑटोमोबाइल में नहीं है, आप डिस्ट्रीब्यूशन में हैं, आप गारमेंट्स के अंदर हैं, जहां भी हैं उससे मिलती जुलती एक कंपनी जो कि लिस्ट हो चुकी है, हर कैटेगरी में कंपनी है, उस लिस्टेड कंपनी को खोल लिया। आप कहते हो खोल लिया जगमोहन, अब बताओ टाटा मोटर्स लिमिटेड में गए। अब थोड़ा सा नीचे जाना शुरू करोगे ना, नीचे जाना शुरू करोगे, यहाँ पे आपको क्या नजर आ रहे हैं, रिजल्ट्स नजर आ रहे हैं, फाइनेंशियल रिजल्ट नजर आ रहे हैं। और यहाँ पे देखो एक्सपेंसेस आ रहे हैं, ये सेल है, ये सेल की फिगर है, यानी कि मार्च 2024 की टाटा मोटर की क्वार्टरली रिजल्ट के अंदर ये फिगर नजर आ रही है। जरा प्लस की फिगर पे क्लिक करना जरा, ये लो, ये कर दिया।
यहां देख रहे हो employee cost as a percentage दस परसेंट, दस परसेंट, दस परसेंट, दस परसेंट, नौ परसेंट, दस परसेंट। तो 2021 से लेके 2024 तक का हमने इसके पास्ट के डाटा को एनालिसिस करना शुरू किया कि अच्छा, एक जो ऑटोमोबाइल की कंपनी है जिसका नाम है टाटा मोटर्स लिमिटेड, वो अपने टोटल रेवेन्यू का 10% जो है वो, वो कहाँ दे रही है, एम्प्लॉय कॉस्ट में दे रही है। तो हल्का सा एक रेफरेंस आइडिया लगा। चलो एक, एक और लेके चलते हैं। एक और कंपनी है जिसका नाम है मान्यवर, यानी कि वेदांत फैशन है ना वो। तो वेदांत फैशन में जाके देखते हैं कि भाई साहब आपका क्या हालचाल है, आप क्या कर रहे हो। तो ये कह रहे हैं कि मेरे जो खर्चे हैं उसमें मेरी सैलरी की कॉस्ट आ रही है पाँच छः छः चार पाँच छः चार तीन चार चार तीन तक। अच्छा, गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग की कंपनी है, वहां पर इसकी एम्प्लॉय यानी कि सैलरी कॉस्ट 3.68% आ रही है। हम्म, टाटा मोटर, वेदांत फैशन, आप कह रहे हो कुछ और दिखाओ। अच्छा, एक कंपनी तो सर्विस की कंपनी है, प्योर सर्विस कंपनी है, Tata consultancy services limited. Example ले रहा हूं जो कि लिस्टेड कंपनियां हैं, ताकि एक दिमाग चलना शुरू हो ना, एक, एक डायरेक्शन मिले, फिर आपकी कंपनी का भी कैलकुलेट करेंगे। तो टाटा कंसल्टेंसी क्या बोल रही है, वो कह रही है मेरी एम्प्लॉय कॉस्ट 56%, 56%, 57%, क्योंकि सर्विस कंपनी है। अब इस सर्विस कंपनी ने क्या किया हुआ है, इसकी टर्नओवर ऊपर बहुत बड़ी है, क्वार्टरली टर्नओवर 61,237 करोड़ की है, और ये जो एम्प्लॉय कॉस्ट परसेंटेज ना 57% यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूट कर रही है। अच्छा, और देखिए कोई और देख लो, ए-, एक, एक एग्जाम्पल ही देखना है आपको, अपनी खुद की कंपनी का डाल के देख ही लेना ना, यानी आपकी जो रिलेटेड कंपनी है तो, तो यहाँ देखते हैं रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के अंदर जाकर देखते हैं, इसके एक्सपेंसेस के अंदर एम्प्लॉय कॉस्ट कितनी आ रही है, 3%, मात्र 3%। देख रहे हो, 3%, 4%, 10%, 56%। तो जैसे जैसे कंपनी का नेचर बदलता चला जाएगा वैसे वैसे आप देखते जाओगे कि सैलरी की कॉस्ट की जो परसेंटेज है, अब उनका वॉल्यूम बढ़ा है, सैलरी का अमाउंट है, यहाँ पर 3% निकल कर आया। आप कह रहे हो थोड़ा सा और बताओ जगमोहन, एक दो एग्जाम्पल और दे दो। ले लो, कोई भी एग्जाम्पल ले लो, किसी भी कंपनी का भी डाल के देख लेते हैं। तो अब डाल के देखते हैं बजाज फिनसर्व लिमिटेड, ये भी एक सर्विस कंपनी है। तो इस सर्विस कंपनी के अंदर बताओ जी क्या आ गया, 10% का इसका सैलरी का कॉस्ट है। और देखना है हमने, और देख लो, और किसका देखें, नेस्ले का देखें कितनी है जी, दस परसेंट। मैन्युफैक्चरिंग कंपनी दस परसेंट। किसका देखना है? जो भी आप कहो, जो भी आप कहो बताओ चैट बॉक्स में, जो भी आप कहो फटाफट देख लेते हैं ना, फटाफट देख लेते हैं, क्योंकि ये कॉन्टेक्स्ट एक बिल्डिंग जब हमें ओवरऑल यूनिवर्स का पता लगता है ना, इंडस्ट्री का पता लगता है, उसके बाद फिर हम माइन्यूट करेक्शन के अंदर जाते हैं। तो रेनू जी कह रहे हैं कि जगमोहन तुम सैलून देख लो, कुलदीप जी कह रहे हैं सन फार्मा ही देख लो, यूएसपी देख लो, चलो देख लेते हैं, देख लेते हैं। तो एक बार के लिए सैलून कहाँ गई, सलोना कोट्स पिन आ रही है। आपने क्या बोला था, सलोना ही बोला था क्या? सलोन इंडस्ट्री, ठीक है, तो सलोना, सलोना आया मेरे पास, चलो जो भी आया। तो यहाँ पर हमने देखा एक्सपेंसेस का दो परसेंट, मात्र दो परसेंट सैलरी। अच्छा जी, तो सन फार्मा, सन फार्मास्यूटिकल की परसेंटेज आ रही है जी, कितनी आ रही है सन फार्मा की? कुलदीप जी आ रही है जी उन्नीस परसेंट। अच्छा, तो अब इतनी सारी, तो आप कह रहे हो कि एक और देख लो यूएसपी, क्योंकि कोई भी रसना खाली ना रह जाए। आपकी पार्टिसिपेशन जब आप खुद देखोगे ना, तो, तो उसके बाद क्या होगा, धीरे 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 चीजें बननी शुरू होंगी। वो यूएसपी नहीं आ रही, तो चलो मैं अब आपको मेन डिस्कशन पे लेके चलता हूँ। एक डीसा इंडिया लिमिटेड और देख लेते हैं। डीसा इंडिया लिमिटेड की अगर हम देखें तो यहाँ पर हमें समझ आया कि तेरह परसेंट, तेरह, अठारह भी हो गई थी, तेरह, बारह। तो आप कह रहे हैं जगमोहन तुम क्या कहना चाहते हो, बताना क्या चाहते हो, समझाना क्या चाहते हो? मैं कहना चाहता हूं कि सबसे पहले तो आप देखो कि ओवरऑल जो ये इंडस्ट्री है ना, इसकी अगर आप सैलरी को देखना शुरू करेंगे तो आपको एक आइडिया लगेगा, बट उसको ना आप पूरी तरह से बेस नहीं ले सकते ना, पूरी तरह बेस नहीं ले सकते। हल्का सा एक आइडिया लगा कि बेस इसलिए नहीं ले सकते। अब देखो रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड कह रही है कि तीन परसेंट, तीन परसेंट के अंदर ही मेरा काम चल जाता है। अब ऐसा इसलिए है क्योंकि उसका वॉल्यूम बहुत बड़ा हो गया है। एक लेवल के बाद सैलरी की परसेंटेज कम होनी शुरू हो जाती है, वॉल्यूम बड़ा हो गया। अब जब वॉल्यूम छोटा होगा तो सैलरी की परसेंटेज ज्यादा होगी। हमें फिर करना क्या है जगमोहन, तुम ये बताओ, हमें पता क्या करना है? हमें सीधा सीधा अपने बिजनेस के ऊपर चलना है कि सैलरी की परसेंटेज ज्ञात करने के लिए हम चलते हैं डिस्कशन पैनल के ऊपर। लो जी, खुल गया डिस्कशन पैनल, और इसको थोड़ा सा कर देते हैं बड़ा ताकि आपको क्लियर कट दिखाई दे। लो जी, अच्छा, ये कह रहा है कि आपने इतनी सारी शीटें बना दी कि अब और शीट बनाने की जगह ही नहीं बची। कोई बात नहीं, हम भी कौन सा रुकने वाले हैं। ठीक है, यहाँ पर तो कर ही दोगे, हाँ ठीक है। चलिए, लो जी लो, यहाँ कर लेते हैं, हमें कौन रोकेगा। ओके ठीक है, तो इधर हम आ गए। तो हमने बात की कि देखो सैलरी की परसेंटेज डिटरमिन करने के लिए ना फार्मूला बड़ा सिंपल है। पहले आप देखो आप सेल कितनी कर रहे हो, आप कह रहे हो सौ रुपए की कर रहा हूँ। अच्छा, अब सौ रुपए की कर रहे हो तो आपको जीपी कितना आता है, और आप जब खर्चे माइनस करोगे तो एनपी कितना आता है, तो एनपी की परसेंटेज क्या है। वही अपना फार्मूला, कौन सा फार्मूला? आप कह रहे हो कि मैं जगमोहन जो बिजनेस कर रहा हूं ना, मुझे तो अपने बिजनेस में कम से कम दस परसेंट मार्जिन चाहिए चाहिए। अच्छा, आप कह रहे हो कि जो मैं बिजनेस कर रहा हूं मेरे बिजनेस के अंदर जगमोहन फोर्टी परसेंट का जीपी मार्जिन है, है। तो अगर भाई साहब आपका जो जीपी मार्जिन फोर्टी परसेंट का है, तो फिर सीधी सी बात हो गई ना कि जो फिक्स्ड कॉस्ट है आपकी वो कितनी होगी, जीपी में से एनपी माइनस करूंगा तो ये देखो जीपी की परसेंटेज आ गई ना, ये लो, तो is equal to forty minus ten, thirty percent. सीधी सी बात है, फिक्स्ड कॉस्ट बोल लो आप, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस बोल लो, ये आपको समझना पड़ेगा आपकी कंपनी के बारे में स्टडी करने के लिए कि सैलरी की परसेंटेज होनी कितनी चाहिए। सैलरी की परसेंटेज से पहले हम ये तो देख लें कि हमारे पास सैलरी पे करने के लिए बचा कितना। मैं क्या बोल रहा हूं कि अगर हंड्रेड परसेंट की आपकी सेल है और उसमें से जीपी अगर फोर्टी परसेंट की है और आप एनपी दस परसेंट की चाहते हो, तो ये बैलेंसिंग फिगर यही तो आएगी। आप कह रहे हो जगमोहन समझ गए, इतनी सिंपल सी मैथमेटिक्स की बात है, लेकिन फिर भी ना इस चीज के ऊपर मिस कर जाते हैं बेसिक्स को हम। फिक्स्ड कॉस्ट की परसेंटेज थर्टी परसेंट आएगी। आप कह रहे हो मेरी इंडस्ट्री के अंदर जगमोहन मार्जिन ही कोई नहीं है मेरी, मैं तो सिर्फ अठारह परसेंट पे काम कर रहा हूँ, लेकिन मुझे प्रॉफिट जो है दस परसेंट कमाना है, कमाओ तो यानी कि खर्चा करने के लिए बचा क्या, आठ परसेंट। तो तेल तो तिलों में से ही निकलेगा। इसका मतलब ये हुआ कि जो सैलरी है भाई साहब, सैलरी तो इसी फिक्स्ड कॉस्ट में कहीं ना कहीं छुपी हुई है। तो पहले हमें सैलरी की परसेंटेज डिसाइड करने से पहले फिक्स्ड कॉस्ट की परसेंटेज निकालनी पड़ेगी। आप कह रहे हो कि जगमोहन देखो ऐसा है, मेरी इंडस्ट्री के अंदर ना जीपी मार्जिन मात्र सात परसेंट का है और मैं एनपी परसेंटेज कमा लेता हूं दो परसेंट का, तो फिर आपको खर्चा करने के लिए पांच परसेंट ही बचे हैं।
आप देख रहे हो ये सैलरी की जो परसेंटेज निकलती है वो परसेंटेज एज ए रेवेन्यू निकल रही है। अब रिलायंस की कंपनी की मात्र तीन परसेंट की सैलरी की परसेंटेज आ रही है, इसका मतलब ये नहीं कि वो कम सैलरी पे कर रहा है, वो बहुत सैलरी पे कर रहा है, लेकिन उसका ऊपर वाला हिस्सा जो है ना, ऊपर वाला हिस्सा टर्नओवर वही बहुत ज्यादा है। उसके बाद उसके जीपी मार्जिन को ऐसे सेट कर रखा है उसने कि अब जो है, अब टीसीएस जो है वो फिफ्टी फोर परसेंट है, वो तो सर्विस क्लास है, है ही एम्प्लॉय के ऊपर बेस्ड है। तो आप कह रहे हो कि ठीक है जगमोहन, मतलब मैं तुम्हारी बात समझ पा रहा हूँ ओवरऑल, कि तुम ये कहना चाहते हो कि किसी भी निष्कर्ष पे पहुँचने से पहले जीपी मार्जिन चल ठीक ठाक ले ले, थर्टी परसेंट की जीपी मार्जिन है और मुझे अपने बिजनेस में कम से कम दस परसेंट तो चाहिए, दस परसेंट चाहिए, तो आपको फिर खर्चा करने के लिए कितने बचे, बीस परसेंट बचे। तो ये आपने सेकंड पर्सपेक्टिव समझा। पहला पर्सपेक्टिव क्या था? पहला पर्सपेक्टिव ये था कि जो हम बिजनेस कर रहे हैं, एक बार उस बिजनेस के अंदर इंडस्ट्री में क्या कर रहे हैं वहाँ परसेंटेज देख लो, कहाँ स्क्रीनर, स्क्रीनर डॉट इन में जाके। दूसरे बार अपने बिजनेस के मॉडल को टेस्ट कर लो कि अगर मैं जीपी परसेंटेज चाहता कितनी हूँ और एनपी चाहता कितनी हूँ। अभी तो बात सिर्फ चाहत की हो रही है, अभी तो पास्ट डाटा देखा ही नहीं। आप कह रहे हो जगमोहन जब finance की बात करते हैं ना, मेरी किताबें ही पूरी नहीं है, मेरी समझ ही नहीं आ रहा, मेरी किताब, अरे किताबें पूरी है कि नहीं है वो एक अलग बात है। यहाँ पर सैलरी की परसेंटेज डिटरमिन यहाँ दिमाग से ही हो जानी है, फ्यूचर को देखते हुए आ जानी है। Today is the first day, आज आपकी जिंदगी का पहला दिन है, तो अभी बना लो, अभी से निकाल लेंगे कि हमने करना क्या है, पूरा बना के दूँगा, ए टू जेड बना के दूँगा। आप कह रहे हैं अच्छा ठीक है, दोनों बातें क्लियर हो गई, आगे बढ़ो, बढ़ जाते हैं, आगे आगे बढ़ जाते हैं, ऐसी क्या बात है। लो जी, तो यानी कि जीपी की मार्जिन जो मेरी होगी उसमें से एनपी मार्जिन करूँगा तो बीस परसेंट मेरी फिक्स्ड कॉस्ट आएगी। अब जो मैं आपसे बात करने जा रहा हूं वो बड़ी दिलचस्प बात करने जा रहा हूं। उस दिलचस्प बात का नाम ये है कि आप पता क्या करो, अब अपने बिजनेस को ना विजुअलाइज करो, आँखें बंद करके विजुअलाइज करो अपने बिजनेस को कि मेरा बिजनेस जो है दिखता कैसे है। मान लो आप ना ड्रोन हो, ड्रोन <laughs> ड्रोन नहीं होता जिसमें कैमरा लगा होता है, आप ड्रोन हो उसमें कैमरा लगा हुआ है और आप उड़ रहे हो। अब ड्रोन की खासियत क्या है, कहीं भी चला जाता है। आजकल तो मेटाफोरिक सिंबल दे देते हैं ना, पुराने जमाने में जब लोग तपस्या करते थे तब तो कहते थे कि आत्मा जो है वो शरीर से बाहर निकलती है, पूरे ब्रह्मांड का वर्चन करके आती है, सब देख के फिर दोबारा शरीर में आ जाती है। तो अब हमें इतनी इतनी ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, रिद्धियाँ सिद्धियाँ प्राप्त करने की कोई जरूरत नहीं है। आज की डेट में <laughs> हमारे पास ड्रोन है <laughs> हमारे पास ड्रोन है, लगाओ ड्रोन, उसमें लगाओ कैमरा, और अपने आप ही आपके दिमाग वाली होशो हवास वाली बुद्धि में अब आपकी आत्मा शरीर से बाहर निकली। तो इसको बोलते हैं ड्रोन टेक्नोलॉजी। कुछ नहीं बोलते, मैंने अभी भी बात करते करते बनाया है, थोड़ा सा लाइटर मूड में बात कर रहा हूं मैं आज आपसे, ड्रोन टेक्नोलॉजी। चलो अब आप अपने बिजनेस को ड्रोन की तरह देखो और यहाँ पर ना आप जितने भी तरह के आउटफ्लो यानी कि खर्चे करते हो उसको विजुअलाइज करने की कोशिश करो। जैसे कि आप ना अपने ऑफिस जा रहे हो ड्रोन के द्वारा, जैसे ही आपने बाहर देखा तो बाहर कौन खड़ा था? सिक्योरिटी गार्ड खड़ा था। अब देख लो आपके ऑफिस के बाहर सिक्योरिटी गार्ड रखना है कि नहीं रखना। अगर रखना है तो उसकी सैलरी होती होगी, तो भाई साहब सिक्योरिटी गार्ड हर महीने सैलरी के कितने ले लेते हैं? आप कह रहे हो एक ही सिक्योरिटी गार्ड रखा हुआ है, अठारह हजार रुपये ले लेता है। अब सिक्योरिटी गार्ड जब था तो सामने ऑफिस का गेट भी था। अब आपने ऑफिस में जैसे ही एंटर किया तो बाहर एक सीसीटीवी कैमरा भी लगा हुआ है। हम्म, और, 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 और बेल मारने के लिए एक वो भी है। इसका मतलब है कि आपके यहाँ पर इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल रिपेयर मेंटेनेंस का खर्चा तो होता ही होगा ना। मैं देखने का एक नजरिया दे रहा हूँ, हर महीने कोई ना कोई इलेक्ट्रिकल एक्सपीरियंस का खर्च, खर्चा होता होगा। आप देखो पूरे साल में कितना करना है, महीने का कितना करना है। आप कहते हो करते ना करते जगमोहन इलेक्ट्रिकल का खर्चा ना हमारे ऑफिस का, अभी ऑफिस की बात कर रहा हूँ कि उसके अंदर तो खर्चा तकरीबन तकरीबन जो है वो बारह सौ रुपये महीने का कुछ ना कुछ टूट फूट लगी रहती है। अब जैसे ही आप अंदर गए, अंदर जाते ही आपने देखा एसी चल रहा है। अच्छा एसी चल रहा है तो वो कैसे चल रहा है? इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस होंगे आपके। आप देखो मंथली कितने खर्चे करती हो। अब मैं क्या कर रहा हूँ, खर्चे नहीं लिख रहा, वो अपने आप लिख लेना, अंदाजा लगाना। मैं आपको ड्रोन टेक्नोलॉजी के द्वारा एक एक चीज को आइडेंटिफाई करने के बारे में बात कर रहा हूँ। नहीं तो हमने ना अपने अपने लेजर अकाउंट के नाम ही ऐसे रखे होते हैं कि हमें खुद ही नहीं पता होता, हमें खुद ही नहीं पता होता कि किस किस हेड में कहाँ कहाँ पर लीकेज हो रही है, क्योंकि हमारे पास बचे ही खर्चे करने के लिए ट्वेंटी परसेंट है। अब इसका जो टोटल आएगा, इसका जो टोटल आएगा मेरे दोस्तों, वही तो, वही तो हमारा जो हमारी सेल आएगी उसका परसेंटेज कैलकुलेट कर पाएँगे। आप कह रहे हैं जगमोहन तुम्हारी लॉजिक मेरे को समझ में आ गया। तो अपने ऑफिस में जैसे ही गए तो सिक्योरिटी गार्ड दिखा, हमने देखा बेल दिखी तो इलेक्ट्रिसिटी याद आई, इलेक्ट्रिसिटी एसी चल रहा था। अब इसका मतलब है इलेक्ट्रिकल रिपेयर मेंटेनेंस में एसी की मेंटेनेंस भी आ जाती होगी। फिर आपने सामने जाकर देखा तो आपको क्या दिखाई दिया? आपको दिखाई दिया फर्नीचर एंड फिक्चर। तो इसको क्या करें, ऑफिस इक्विपमेंट, ऑफिस इक्विपमेंट की मेंटेनेंस। आप कह रहे हो ठीक है जगमोहन समझ गए, तो उसके ऊपर कोई खर्चा होता होगा। अब इसको ना ग्रुपिंग करने का बड़ा प्यारा तरीका होता है, इसको मैं बोलता हूँ लेजर नेम। क्या बोलता हूँ? Ledger name. आपने कौन से लेजर में लिखने हैं, उसके आगे यहाँ पर आपने लिख दिया ग्रुप नेम। हाँ जी, ग्रुप नेम।
अब हुआ क्या कि यहाँ पर अब जैसे ही आपने ऑफिस में एंटर किया तो सामने आपको दिखाई दी रिसेप्शनिस्ट। इसका मतलब है कि अगर आप अपनी टैली के अंदर एम्प्लॉय वाइज सैलरी के ग्रुप के अंदर एम्प्लॉय वाइज अकाउंट खोलते हो, मान लीजिए ये सैलरी है, तो यहाँ पे क्या दिखाई देगा अभी आपको? सैलरी रिसेप्शनिस्ट दिखाई देगा। अपने नाम लिखना, नाम लिख लो, इसकी कोई ना कोई सैलरी होती होगी। अब रिसेप्शनिस्ट ने कहा कि सर अंदर बैठे हैं, तो आप अंदर जा गए। अंदर जाने के निकल ही रहे थे, आपको बड़ी अच्छी प्यारी प्यारी खुशबू आई। खुशबू किस चीज़ की आई? पेंट्री के पास से निकले। अगर पेंट्री के पास से निकले इसका मतलब है यहाँ पर स्टाफ वेलफेयर का खर्चा भी होता होगा। अच्छा, और अगर क्लाइंट आते हैं तो उनके लिए भी आप कुछ ना कुछ मंगाते रहते हो, तो बिजनेस प्रमोशन, क्लाइंट एंटरटेनमेंट वाला खर्चा होगा। अब आपने देखा अभी अभी कोई एम्प्लॉय बाहर से अंदर आया और उसने अपना हेलमेट कहीं पे रखा, तो बाहर से कहीं से आ रहा होगा, तो इसका मतलब ये है कि उसकी कन्विंस का खर्चा भी होता होगा। अच्छा, फिर आप आगे चले गए, आगे चले गए तो लोग लगे हुए हैं अपने कंप्यूटर पे काम करने के लिए, तो इसका मतलब है कि कंप्यूटर रिपेयर एंड मेंटेनेंस का खर्चा भी होता होगा। अभी आप रिसेप्शन पे खड़े होके कंप्यूटर इधर उधर देख रहे थे, तभी वहाँ से एक ब्लू डॉट वाला आया, कहता है मैडम कोरियर करना है। मैडम कहती है हाँ जी। कौन कहती है? रिसेप्शनिस्ट कहती है कोरियर करना है। तो ठीक है जी, कोरियर कर देते हैं। तो कोरियर करते हैं तो आप कोई ना कोई पोस्टेज एंड कोरियर के खर्चे भी करते होंगे। ये ड्रोन लगा हुआ आपकी आँखों में, मतलब देख रहा है क्या क्या हो रहा है आपकी कंपनी के अंदर, पोस्टेज एंड कोरियर है। फिर आप थोड़ा सा आगे बढ़े, मैडम पेन से कुछ लिख रही थी। अच्छा, तो इसका मतलब ये है कि आपकी कंपनी में स्टेशनरी के खर्चे भी होते होंगे। आपने कहा कि सर कहाँ गए? कहते सर अभी परसों ही सिंगापुर से वापस आए हैं। अच्छा, परसों ही आए हैं, तो यानी कि ट्रैवलिंग के एक्सपेंसेस भी होते होंगे। मैडम जिस पे बात कर रही थी उनके हाथ में टेलीफोन था, तो टेलीफोन के एक्सपेंसेस भी होते होंगे कंपनी के अंदर। अच्छा, तो आप देख रहे हो, आप देख रहे हो खर्चे खत्म ही नहीं होते। <laughs> खर्चे ही खर्चे, खर्चे ही खर्चे, खर्चे ही खर्चे। अब आपको ये देखना है कहीं खर्चा कोई मिस तो नहीं कर रहे हो। अब ये सारे के सारे खर्चे जो है ना, ये बीस परसेंट के अंडर में होने चाहिए। अभी तो अभी तो अभी तो खेल शुरू हुआ है, अभी तो काउंट करना शुरू करो। एक बार आँखें बंद करके ड्रोन टेक्नोलॉजी के द्वारा आप देखोगे तो आप कहोगे यार कमाल होगी, मैंने कौन कौन से खर्चे कर रखे हैं। अभी जो देखा आपने, जो जो जो, जो जमीन थी, फर्श थी, उसमें बड़ी प्यारी प्यारी सी खुशबू आ रही थी, क्योंकि अभी अभी ना कोलिन का पोछा लगाया था, बढ़िया वाला सेंट डाल के, महँगे वाला। <laughs> तो आप कहते हो कि उसके अंदर ऑफिस मेंटेनेंस था, ऑफिस मेंटेनेंस, सामने जो आपके फूल पौधे भी लगे हुए थे। अच्छा, उसके बाद आप चलते जाओ, चलते जाओ, चलते जाओ, चलते जाओ, विजुलाइज करते जाओ और फैक्ट्री पहुँच जाओ। फैक्ट्री में देखो कहाँ पर है फ्रेट, ट्रांसपोर्टेशन, पुलिंग, तो जाने जाने कितने पैकिंग के खर्चे हैं, जॉब वर्क के खर्चे हैं। अपनी फैक्ट्री में और अंदर चले जाओ, और चले जाओ, कहीं पे कोई अलग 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 अलग। मैं अब सारे नहीं लिख रहा, मैं आपको एक ना भाव देना चाहता था, भाव यानी कि एक फीलिंग देना चाहता था। लोग कहते हैं मुझे समझ ही नहीं आ रहे मेरा प्रॉफिट जाता कहाँ पर है। मैं कहता हूँ आपका प्रॉफिट ना सारा का सारा खर्चों में चला जाता है। आम तौर पे धारणा क्या है कि लोग ना ऐसे कैलकुलेट नहीं कर रहे, लोग कैसे कैलकुलेट कर रहे हैं? लोग कैलकुलेट कर रहे हैं कि ठीक है जी, मैंने जी हंड्रेड परसेंट की सेल की है तो मेरा थर्टी परसेंट का जीपी है, उसके बाद दे खर्चे पे खर्चा, दे खर्चे पे खर्चा, दे खर्चे पे खर्चा, इतना खर्चा कर देते हैं कि इसको कर दिया खर्चे को बत्तीस परसेंट, कितना कर दिया खर्चे को? थर्टी टू परसेंट खर्चा कर दिया। कोई कंट्रोल ही नहीं है, कोई कंट्रोल ही नहीं है। लो जी, बैंक के चार्जेस, चेक बाउंस हो रहे हैं, चेक बुकें ले रहे हैं, और, और पता नहीं मिनिमम बैलेंस चार्जेस, तेरे चार्जेस, मेरे चार्जेस, उसके बाद बैंक इंटरेस्ट के अंदर तो लगा लो ढेरों ढेर लगे हुए हैं, सीसी का इंटरेस्ट लग रहा है, तो ओडी का इंटरेस्ट लग रहा है, तो ना जाने कौन कौन से खर्चे हैं। फिर कंसल्टेंसी ही खत्म नहीं होती, फिर जो है प्रोफेशनल फीस ही खत्म नहीं होती, उसके बाद जो है कोई शौक ही नहीं खत्म होते। देखा था रिसेप्शन के ऊपर क्या लगा हुआ था, नेटफ्लिक्स लगा हुआ था, वो, वो बढ़िया वाला, चलो लगाना है आपने। उसके बाद टीवी रिपेयर, जाने कितने लोग क्या कर रहे हैं कि सौ परसेंट का अगर आता है तो जीपी कहते हैं मेरी, मेरा जीपी, जीपी बस तीस परसेंट का है, और खर्चे बस किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं, और बैलेंसिंग फिगर जो है वो खर्चा नहीं निकल रही। बैलेंसिंग फिगर खर्चा नहीं है, बैलेंसिंग फिगर क्या है? बैलेंसिंग फिगर निकल रही है नेट प्रॉफिट। तो नेट प्रॉफिट कितना हो गया? माइनस दो परसेंट। अब ये है थ्योरी ए और ये है थ्योरी बी। अब थ्योरी ए और थ्योरी बी को अच्छे समझ लेते हैं। थ्योरी ए बोलती है कि मेरे भाई आपने ना पहले ये डिसाइड करना है कि मेरे, मेरी सेल की परसेंटेज कितनी है, जीपी कितनी है, और ना और नेट प्रॉफिट के ऊपर तो एकदम पक्के तरीके से ना दावा ठोक दो कि दावा ठोक दिया आपने, मेरा तो नेट प्रॉफिट इतना ही है, अगर जीपी इतना है ना लेकिन नेट तो इतना ही रहेगा। और, और, और थ्योरी ये बोलती है कि इज इक्वल टू जितना भी जीपी है उसमें से एनपी माइनस करके मैं बीस परसेंट से ही कमाऊंगा। पिताजी ने माँ को दस हजार रुपए दे दिए, माँ ने दो हजार रुपए निकाल के अलग रख दिए, उन्होंने कहा इस महीने का गुजारा तो मैं आठ हजार में करूंगी, तो चाहे तो मुझे प्याज के साथ और अचार के साथ में रोटियां खानी पड़े, लेकिन परोंठे इतने स्वाद बनाऊंगी कि बच्चे बोलेंगे मजा आ गया परोंठे खा के। तो मैं रात के खाने को सुबह भी परोंठे बना के दे सकती हूँ, मैं जो है चीजों को मैनेज कर जाऊंगी। कई बार मैं चावल नहीं बनाऊंगी बासमती के, कई बार मैं बोलूंगी आज खाएंगे बेटा खिचड़ी और काले नमक वाली, उसका टेस्ट देखना, आहा हा हा हा, बीच में डालेंगे कच्ची लस्सी, वो माँ ने क्या करना है, आठ हजार रुपए के अंदर ऐसा खाना खिला देना ना, ऐसा खाना खिला देना। हमने कहा ना मम्मी ये ना शाही पनीर दाल मखनी में मजा नहीं आ रहा, वो जो उस दिन आपने वो वाली जो बनाई थी ना खिचड़ी, वो मसाला डाल के वो बनाओ। मम्मी जो रोल करके परोंठे बनाते हो ना वो बनाओ। अब मम्मी की साजिश है, उनको पता है <laughs> जब पैसे इतने हैं इसमें गुजारा करना है, लेकिन experience world class, experience world class. हमें क्या लगा है, नहीं नहीं, जब तक बटर चिकन और शाही पनीर और वो सब चीजें नहीं रखी होंगी और ए, एक की जगह पांच सब्जियां नहीं मंगाई मंगाई होंगी और बीस पच्चीस तरह के फ्रूट सैलेड हमारी कंपनी में नहीं होंगे, तब तक शौक कहाँ से पूरे होंगे, मजे कहाँ से आएगा। तो उल्टा चल रहे हैं, उल्टा चल रहे हैं। उल्टा चलने में क्या होता है, उल्टा चलने में ये है कि ठीक है जी, ओके है जी, सौ परसेंट कमाते हैं, इसमें से जीपी तो थर्टी परसेंट ही है जी, अब खर्चे तो करने पड़ेंगे, शाही पनीर, दाल मखनी, बड़े बड़े सिस्टम, वीपी, जीएम, टेक्निकल, इधर उधर, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, ये प्रोफेशनल, वो सॉफ्टवेयर, एसएपी, महंगा सॉफ्टवेयर, महंगा ये, महंगा वो, करना पड़ता है जी, करना पड़ता है जी, कर लो फिर, और कर लो फिर। तो आपने क्या कर दिया, थर्टी सिक्स परसेंट के खर्चे कर दिए, तो बाकी क्या बचा, कुछ ना बचा, प्रॉफिट कहाँ है, है ही नहीं। अब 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 सेकंड मेथड में क्या हुआ, ये वाली माइनस छह परसेंट बैलेंसिंग फिगर बन गई। आप कह रहे हो जगमोहन आज ना तुम बहुत मूड में हो और बहुत गहराई में जाके ना हमारी जिंदगी की सच्चाइयां बता रहे हो, और मैं क्या करूं, Cashflow जब मैं करता हूं तो आप कह रहे हो जीपी नहीं आ रहा, जीपी नहीं आ रहा, जीपी पच्चीस परसेंट आ रहा है, और जीपी पच्चीस आ रहा है, खर्चे और नहीं, मोजा माइनस ग्यारह परसेंट। आप कह रहे हो जीपी नहीं आ रहा, मार्केट में सेल नहीं हो रही, थोड़ा सा डिस्काउंट ये देना पड़ रहा है, थोड़ा सा दे देते हैं यार, उन्नीस परसेंट के ऊपर कम से कम माल तो बिकेगा, कम से कम सेल तो बढ़ेगी। अच्छा उन्नीस परसेंट, खर्चे आपके छत्तीस परसेंट, तो माइनस सत्रह परसेंट, यानी कि कर करा के भी घर से देकर गए हैं। अब घर से कहां से दिया आपने, लोन ले लिया, लोन लेकर और लोन बढ़ता चला जा रहा है, आज एक करोड़ का, फिर दो करोड़ का, फिर पांच करोड़ का, फिर दस करोड़ का। आप कह रहे हैं समझ नहीं आ रही, मेरा प्रॉफिट तो ठीक है, प्रॉफिट तो ठीक है, प्रॉफिट तो कमा रहा हूं मैं, तो फिर भी उन्नीस परसेंट कमा रहा हूं, लेकिन लोग जो है, लोग जो है ग्यारह ग्यारह परसेंट के अंदर भी पता नहीं कैसे काम कर रहे हैं, मेरा तो फिर भी ग्यारह थोड़ी है, उन्नीस है। अरे बाबा उन्नीस तो है, ये तो देखो, ये जो खर्चे हैं कभी ध्यान ही नहीं देते। खर्चों की बात आती है, आप कहते हो करना पड़ता है <laughs> करना पड़ता है, कर लो, अप्रोच चेंज कर लो, अगर करना ही पड़ता है तो अप्रोच चेंज कर लो। आप कह रहे इसका मतलब क्या है कि खर्चे ना करें, फिक्स कॉस्ट तो फिक्स कॉस्ट होती है, देनी पड़ेगी, इसका मतलब इस महीने सैलरी ना दे, ऐसे थोड़ी मैं कह रहा हूं।
ऐसे थोड़ी मैं कह रहा हूं कि सैलरी मत दो, ऐसे थोड़ी कह रहा हूं। मैं ये कह रहा हूं कि आज बैठ के एक बार फ्यूचर का प्लान तो कर लो। ड्रोन टेक्नोलॉजी के द्वारा कितने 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 खर्चे पाल रखे हैं ऑफिस के अंदर, जो हर महीने इसकी ईएमआई जाती जा रही है, जाती जा रही है। नेटफ्लिक्स की ईएमआई मतलब कि रेगुलर सब्सक्रिप्शन, कोई देखता तो है नहीं उसको। ये जो आपने गूगल की कोई सब्सक्रिप्शन ले रखी है उसको कोई यूज तो करता नहीं है, उसको हटाओ ना। आप देखो ना, आपने पता नहीं कितनी कितनी वो डिजिटल मार्केटिंग का जो मंथली खर्चा बांध के रखा हुआ है, वो देते हो ना आप एक लाख पचास हजार रुपये महीने का, नहीं देते, देते जा रहे हो, देते जा रहे हो, देते जा रहे हो, और वो डिजिटल मार्केटिंग वाला भी कहानियां सुनाता जा रहा है, सुनाता जा रहा है, सुनाता जा रहा है, आप भी सुनते जा रहे हो, सुनते जा रहे हो, सुनते जा रहे हो, और वो करते करते वो क्या हो रहा है, कुछ ना हो रहा उसके अंदर, खर्चे पे खर्चे जाते चले जा रहे हैं, और ये खर्चे की परसेंटेज जो है वो बढ़ते बढ़ते थर्टी सिक्स परसेंट तक पहुंच चुकी है। तो पास वाली अप्रोच कौन सी है? ए अप्रोच जो है वो पास है, और, और ये बी अप्रोच जो है वो कंप्रोमाइज वाली अप्रोच है। कंप्रोमाइज वाली अप्रोच कि ठीक है जी, अब जीपी है तो क्या करें, खर्चे हैं तो क्या करें, जो बच गया तो क्या करें, कुछ नहीं जी। माँ की तरह सोचो, माँ की तरह सोचो कि, कि, कि जीपी में से एनपी माइनस करना ही है मेरे को, करना ही है, करना ही है, करनी है, बाकी जो बचेगा उसमें से मैनेज करने की कोशिश करूंगी। अगर नहीं बच रहा तो जीपी बढ़ाओ, जीपी बढ़ाओ, नहीं बच रहा तो टर्नओवर बढ़ाओ। टर्नओवर बढ़ाने के चक्कर में वर्किंग कैपिटल का सत्यानाश हो जाता है, इसलिए खर्चे कंट्रोल करो। तो खर्चे जगमोहन होने कितने चाहिए? अरे मैं कह रहा हूं खर्चे रॉक बॉटम होने चाहिए। अब आपको पॉइंट क्लियर हो गया, आप कह रहे हो जगमोहन समझ आ गया। तुमने सबसे पहले बोला कि एक बार इंडस्ट्री को झांक के तो देख लो कितना है, दस परसेंट की सैलरी की रेशियो आ रही है। दूसरे के बाद अपना बिजनेस मॉडल को तो देख लो कि बिजनेस मॉडल के अंदर अगर मेरा जीपी थर्टी परसेंट है, प्रॉफिट दस परसेंट चाहिए तो मुझे बीस परसेंट चाहिए। उसके बाद जगमोहन आपने बोला कि इसकी डिटेल में चले जाओ, इसके ब्रेकअप में चले जाओ, ब्रेकअप में जाके एक बार खर्चों की डिटेल बना लो, वहां कर लो। और अब क्या करें, फाइनल टच तो दे दो जगमोहन, फाइनल टच, सैलरी की परसेंटेज कितनी है, टॉपिक का जो मेन मुद्दा था वो तो बता दो, what is the right salary percentage in sales company of sales in company. तो उसका आंसर सुन लो, उसका आंसर है कि अब जब आपको पता लग ही गया कि आपको ना अपनी कंपनी के अंदर जो जीपी मार्जिन बचता है वो थर्टी परसेंट का बचता है। अब जब आपने ग्रुपिंग की तो आपने कहा कि जगमोहन ऐसा है, जो मेरे जीपी के बाद के जो खर्चे आते हैं ना, उसमें एडमिन के खर्चे तो मेरे बारह परसेंट के हैं। अच्छा, उसके बाद मेरे, मेरे, मेरे मैं एक बार लिख देता हूँ, लिख देता हूँ। एम्प्लॉई के खर्चे मुझे पता नहीं कितने परसेंटेज होने चाहिए, लेकिन जगमोहन मेरे सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में देख रहा था, जिस तरह से मैंने ड्रोन टेक्नोलॉजी के द्वारा समझा, तो भाई मेरा सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर अभी जो खर्चा जा रहा है, जो मैं प्लान कर रहा हूँ, इतनी टर्नओवर करूंगा, इतने खर्चे होंगे, मतलब पहले डिसाइड करना पड़ेगा ना कि आपको इस साल में किस स्केल पे काम करना है। दस करोड़ पे करना है, अच्छा बारह करोड़ पे करना है, बारह करोड़ बटा बारह, एक करोड़ पर मंथ का आपका स्केल है कि दस करोड़ का स्केल है, कि बीस करोड़ का स्केल है, कि चालीस करोड़ का स्केल है, कि तीन करोड़ का स्केल है। एक डिसाइड तो करना पड़ेगा ना, एक मंजिल तो तय करनी पड़ेगी। आप जो स्केल डिसाइड करोगे, सेल का स्केल डिसाइड करोगे, उसके हिसाब से ये खर्चे निकल कर आएंगे। आपने सेल का स्केल डिसाइड किया, मैंने इस साल चालीस करोड़ की सेल करनी है। अब चालीस करोड़ के अगेंस्ट में जब रुपीज में लिखना शुरू करोगे तो ये परसेंटेज निकल कर आएगी। अच्छा, आप कह रहे हो कि जगमोहन ये सेल है, हाँ हाँ ये सेल है, ये सेल है, ये सेल है चालीस करोड़ की। और अब आपके खर्चे पता लग ही गए हैं कि कितनी रिसेप्शनिस्ट आपके वहां पर है, मुझे थोड़ी पता है, वो तो आपको पता है रिसेप्शनिस्ट है कि नहीं है, स्टाफ वेलफेयर, बिजनेस प्रमोशन। अब जो है आप एक एक खर्चे को लिखना शुरू करो, जब उसके ग्रुप को समराइज करोगे आपको बना एडमिन एंड अदर एक्सपेंसेस बारह परसेंट, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन आप कह रहे हो कि जगमोहन उसके अंदर तो ना छह परसेंट तो है ही है। उसके बाद, उसके बाद मेरी जो finance कॉस्ट है ना, finance कॉस्ट में कुछ भी कर लूँ, लोन वोन चल रहे हैं, सब कुछ है, उसका अमाउंट इतना बन जाता है, वो तो ना मेरा आज की डेट में पाँच परसेंट पहुंच गया है। अच्छा, और डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन भी मेरा तकरीबन तकरीबन आठ परसेंट हो ही जाता है। अच्छा जी, तो इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास फिक्स्ड कॉस्ट के लिए खर्चा करने के लिए कितने पैसे प्राप्त हैं। अच्छा, यहाँ पर कितने निकाले थे हमने, कितने निकाले थे? हाँ, ट्वेंटी परसेंट निकाले थे ना फिक्स्ड कॉस्ट करने के लिए, ट्वेंटी परसेंट ही अवेलेबल है मेरे पास। तो मेरे भाई अगर ये ट्वेंटी परसेंट ही अवेलेबल है तो आप कह रहे हो एम्प्लॉय की परसेंटेज कितनी होनी चाहिए, is equal to fixed cost minus admin minus selling distribution minus finance minus ये लॉजिक समझो ना आप, माइनस ग्यारह परसेंट है ही नहीं, <laughs> है ही नहीं, एम्प्लॉय से पैसा लो। <laughs> आप करिए क्या मर गए, ये तो बीस परसेंट अवेलेबल था। अब एडमिन में बारह चले गया, एडमिन में क्या क्या खर्चे बढ़ा रखे हैं आपने, कम करो कम करो कम करो। आप कह रहे हो कि जगमोहन यार, जगमोहन भाई, जगमोहन भाई देख ऐसा है, ऐसा है, एक बार ना मैं एकदम पक्का ही कर देता हूँ आज है ना, आपके सारे कोई सवाल बचना ही नहीं है, कोई बचने देना ही नहीं है, कोई सवाल ऐसे कैसे बच जाएगा, कोई सवाल नहीं बचेगा। मतलब प्यार से करेंगे, जब हम प्यार से करते हैं ना तो सारे के सारे काम हो जाते हैं। आपने कहा जगमोहन जो मैं बिजनेस सोच रहा हूँ ना, उस बिजनेस के अंदर पूरे साल के अंदर मेरे को चालीस करोड़ की सेल करनी है, ये प्लान है, आपकी प्लान सेल है। और जब आपने आंखें बंद करके ड्रोन टेक्नोलॉजी निकाली तो आपने कहा कि मेरे एडमिन में चार करोड़ अस्सी लाख के खर्चे हो जाएंगे। मैंने कहा चार करोड़ अस्सी लाख के खर्चे हो जाएंगे, वो तो बनता है बारह परसेंट।
आपने कहा चार करोड़, मेरे को दो करोड़ चालीस लाख रुपए सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में भी खर्चे करने पड़ते हैं। किसने बताया दो करोड़ चालीस लाख रुपए? ऐसे मैंने निकाला था ड्रोन टेक्नोलॉजी के द्वारा, टोटल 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 करता चला गया था। अच्छा, और दो करोड़ यहाँ पे करने, दो करोड़ यहाँ पे करने। मैं कहता हूँ अगर ऐसा करोगे तो मेरे भाई, मेरे भाई तुम्हारे पास तो पैसे बचेंगे ही नहीं, पैसे बचेंगे ही नहीं। तो मैं क्या करूं फिर? कम करो, कम करो जी, कम करो, कम करो, ऐसे नहीं बात बनेगी। सैलरी के लिए जो आपकी परसेंटेज बचेगी, कम से कम एडमिन कितना करो? देखो जी, कम से कम मुझे, कम से कम मुझे छह परसेंट तो एडमिन चाहिए ही चाहिए ना, मतलब ऑफिस है तो इतना तो चाहिए। सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन जो कम से कम तीन परसेंट तो चाहिए ही चाहिए। finance कॉस्ट, finance कॉस्ट तो क्या करूं, कम से कम एक परसेंट तो होनी चाहिए। अब डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन तो जितना है उतना है। तो sir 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 employee का खर्चा करने के लिए कितने बचे आपके पास? मात्र दो परसेंट बचे आपके पास। आप कह रहे हो अच्छा, आप समझ में आ गई कि एडमिन का खर्चा यानी कि, यानी कि अगर मुझे सिक्योरिटी गार्ड रखना है तो रखना है। अच्छा, आप कह रहे हो कि सिक्योरिटी गार्ड रखता हूं तो भाई मेरे खर्चे की परसेंटेज बढ़ती है, तो एक काम करते हैं सिक्योरिटी गार्ड नहीं रखते, नहीं रखते तो चार परसेंट, अगर ये चार परसेंट है तो सैलरी के लिए मिल गए इतने पैसे। अच्छा, आप कह रहे हो जगमोहन बात बनेगी नहीं, मुझे कंप्रोमाइज करना पड़ेगा, मेरा प्रॉफिट ना दस नहीं आने वाला, इसका मतलब मेरा प्रॉफिट छह परसेंट आने वाला है। ठीक है, छह परसेंट ले लो, तो चौबीस परसेंट की आपको बकेट मिल गई, चौबीस परसेंट की मिल गई। तो चौबीस का मतलब है कि अब आठ परसेंट से ऊपर की सैलरी मत करना, आठ परसेंट सैलरी दे रहे हो ना, तो प्रॉफिट आपका मात्र छह परसेंट ही आना है, छह परसेंट आना है। अच्छा, और खर्चे कम करने की बात करो चालीस करोड़ के स्केल के ऊपर, ये स्केल है याद रखना, स्केल, स्केल यानी कि सेल का स्केल, क्योंकि सेल की स्केल के हिसाब से आपने खर्चे डिसाइड करने की है। आपने कहा जगमोहन डेप्रिसिएशन तो उतना ही है, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन तो करना पड़ेगा, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन करना पड़ेगा, तो करना ही पड़ेगा, चार परसेंट करना पड़ेगा, तो सैलरी के लिए सात परसेंट बचे। तो सैलरी के लिए कितना परसेंट बचेगा आपका, कितनी होनी चाहिए? आप कह रहे हो जगमोहन इस हिसाब से भाई मैंने देखा मेरी एम्प्लॉय की जो कॉस्ट आ रही है ना, वो कॉस्ट आ रही है, वो आ रही है बारह परसेंट। तो बस ठीक है, पता लग गया आपको होनी कितनी चाहिए, होनी चाहिए सात परसेंट है बारह परसेंट। अब रातों रात तो सैलरी की कॉस्ट कम करोगे नहीं आप, क्यों करोगे रातों रात सैलरी? ऐसा थोड़ी किसी को बोल दोगे कि चले जाओ, ऐसा थोड़ी होता है। हाँ, गूगल या बड़ी बड़ी आईटी कंपनियां भी अगर प्लान करती है ना कि उनकी सैलरी की कॉस्ट बड़ी हो रही है, तो इन्वेस्टर उनको बोलता है कि प्रॉफिट कैसे निकलेगा, इतनी इतनी सैलरी हो गई, ये ऑपरेशन बंद हो गया। आपने सुना होगा गूगल या बड़ी कंपनियां तीन महीने का नोटिस दे के फिर एग्जिट करती है। मैं एग्जिट करने की बात नहीं कर रहा।
आप जीपी बढ़ाओ ना, नेगेटिव क्यों सोचते हो? जीपी बढ़ाओ, सेल का वॉल्यूम बढ़ाओ, या बाकी खर्चों को मिनिमाइज करो। क्यों बेचारे सैलरी के पीछे पड़े हुए हो? सैलरी की तो एक आइडियल परसेंटेज डिसाइड कर लो। हाँ, इससे आपको हेल्प ये मिलेगी कि नई रिक्रूटमेंट जब आप करोगे ना, तो आप अपने एचआर डिपार्टमेंट को बोल सकती हो कि देखो ऐसा है, 40 करोड़ के सेल के ऊपर खर्चा करने के लिए है तो मेरे पास 24% ही है, तो मेरे पास मान लो 20% ही है, 20% ही। अब एडमिन में खर्चे कम से कम करेंगे तो 2% तो करने पड़ेंगे, ट्रेडिंग कंपनी हो तो मान लो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में 3 तो करने पड़ेंगे। देखो मैडम ऐसा है, एचआर का ओवरऑल बजट मेरा 6% से ऊपर नहीं होना चाहिए, अभी 12% आ रहा है, तो नई रिक्रूटमेंट कैसे हो जाएगी? तो उसके लिए मार्केटिंग एंड सेल्स को थोड़ा काम करते हुए, प्रोडक्ट की आर एन डी पे काम करते हुए, रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर काम करते हुए अपने जीपी मार्जिन को बढ़ाना पड़ेगा, ताकि खर्चे करने के लिए 30% बचे तो, तो आप सोलह-सोलह परसेंट की कर सकते हो, नहीं तो एडमिन को 5 कर सकते हो, नहीं तो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन को 6 कर सकते हो। आप कह रहे हो तो 10% बचा। आप कह रहे हो कि जगमोहन तूने इतनी डिटेल में समझा दिया है ना, <laughs> आप जिंदगी में कभी ना भूलेगा मेरे से, कभी भूलेगा ही नहीं। तुम कितना स्लो और कितना सिंपल बता रहे हो यार, मतलब कमाल कर दिया। अरे कमाल मैंने नहीं कर दिया, कमाल आपके पेशेंस के अंदर है। आपको नमन है, आपको, आपको, आपको दंडवत प्रणाम है आपके पेशेंस का, जिसके अंदर आपने इस वाले टॉपिक को इतने प्यार से सुना, पूरा सुना, पूरा का पूरा सुना। मैंने भी कोशिश की, आपके पेशेंस का पूरा इम्तिहान लिया और आप ना समझ गए। बहुत बहुत धन्यवाद आपके पेशेंस के लिए। और जिंदगी में ना अब ये Salary Percentage वाला क्वेश्चन आपको तंग करेगा नहीं। तो मुझे बताओ, मुझे बताओ चैट बॉक्स के अंदर कैसा लगा आज का सेशन, कैसा लगा, कैसा लगा आज का सेशन, बताओ बताओ बताओ। कुछ मिला, कुछ नया लर्न हुआ, कुछ नया लर्न हुआ? और जब तक आप चैट बॉक्स में बता रहे हो तब तक जो लोग रिकॉर्डिंग देखेंगे, अगर आप अभी भी Cashflow कम्युनिटी में एडेड नहीं हो तो करो WhatsApp, add me in Cashflow community इस नंबर पे nine eight double one two six nine seven nine eight. हाँ, ये मेरा ही नंबर है। और बाकी जेएसए ऑनलाइन के अंदर तो आप एंजॉय कर ही रहे हो, पूरा पूरा एंजॉय कर रहे हो। वहां पर आप अपने पर्सनलाइज क्वेश्चन पूछते हो। और आपका आज पार्टिसिपेट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और जा-, जल्दी से चैट बॉक्स देख लेते हैं। तो, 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 तो कुलजीत महाजन जी कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं हमारे लुधियाना से कुलजीत महाजन जी? अरे कमाल है जी, कह रहे हो आई ओपनिंग है जी, जगमोहन आंखें खोल दी तूने, अब मुझे पता लग गया। मैं तो सोच रहा था कि इस साल की टर्नओवर इतने सौ करोड़ की है, अगर इतने सौ करोड़ की है और इतने रुपए की सैलरी है, वो इतना परसेंटेज आ रही है, बाकी एक्सपेंशन के लिए भी तो खर्चे करने हैं। तो भैया जगमोहन समझ आ गई। थैंक यू कुलजीत जी आपके पार्टिसिपेट करने के लिए। आपके पड़ोसी भी हैं साथ में, रजनीश गोयल जी, दी सेलोटेप, सेलोटेप वाले आ जाओ। Good morning, great knowledge, thank you for your encouragement. Pankaj ji क्या कह रहे हैं, बहुत शानदार, धन्यवाद आपके प्रेम के लिए पंकज जी। सुरेंद्र जैन जी, तुसी ते ग्रेट होई हो Surendra Jain ji, wonderful and eye opener session, thank you for your love Surendra Jain ji.
गविन गांधी जी कह रहे हैं इंसाइटफुल, ठीक है। तो आपको ना अब finance को मैथमेटिक्स की तरह नंबर्स की फॉर्म में देखना आ गया। अब इस सेशन को, इस रिकॉर्डिंग को ना अपनी अकाउंट्स टीम को भी दिखा देना, इस वाली रिकॉर्डिंग को दिखा देना, यहाँ वहां दिखा देना, अपनी कंपनी में अपने बाकी लोगों को भी दिखा देना। बाकी लोगों को होते हैं नॉन finance के लोग, परचेज वाले, एडमिन वाले, बाकी सब लोगों को दिखा देना। उससे क्या होगा, <laughs> उनको ना एक अवेयरनेस क्रिएट होगी कि भैया कंपनी के अंदर ना जरा जीपी मार्जिन पे काम करना क्यों जरूरी है, खर्चे कंट्रोल करने क्यों जरूरी है, क्योंकि अल्टीमेटली उनके घरों में जो सैलरी जाती है ना, उनके बच्चों का जो दूध आता है इसी सैलरी से आता है, बच्चों की ट्यूशन की फीस जाती है इसी सैलरी पे से जाती है। तो उसके लिए कंपनी का Profitable और कैश रिच होना कितना जरूरी है। सो सुरेंद्र रामदेव जी कह रहे हैं बहुत सरल और शानदार, धन्यवाद, thank you for your love and encouragement, have a great and amazing time, thank you. फिर मिलते हैं नेक्स्ट सैटरडे एक नए Cashflow mastery Session के साथ। बाय।